सबसे बड़ा दंगल में अब जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो अपने आप में बेहद जबरदस्त है। हम जादुई आंकड़ों का पिटारा आपको दिखाने जा रहे हैं, वो जादुई आंकड़ों का पिटारा जो अपने आप में बेहद दिलचस्प है, जिसे हम कहते हैं मैजिक वॉल। देखिए मैं सीधे पहुंच गई हूं इस मैजिक वॉल पर और जरा इसके बारे में मैं बता दूं, ऐसा कोई डाटा नहीं जो यहाँ पर आपको मिलेगा नहीं। दरअसल हुआ यह है कि ये पूरी जो मैजिक वॉल है ये हमने तैयार की है अपने व्यूअर्स के लिए, यानी कि आप लोगों के लिए। और अब आप ये समझ लीजिए कि इस मैजिक वॉल में वो सब कुछ है जो 2012 से लेकर 17 से लेकर 19 लोकसभा चुनाव से लेकर अब तक की जो तस्वीर है वो साफ करेगा। यानी कि जो इस बार 2022 में चुनाव होने वाले हैं वो तारीखों का ऐलान होने वाला है, उससे पहले जो हाल हुआ है वो पूरी स्थिति इस वक्त आपको दिखेगी। ये देखिए इस वक्त मेरे पास आप Uttar Pradesh 2021 में जो स्थितियां होंगी, जो 2017 का जो इलेक्शन हुआ था, यानी कि 2021 में जो ये डेटा इस वक्त आप देख रहे हैं, ये देखिए 2021 विधानसभा चुनाव लिखा है, लेकिन दरअसल जो नतीजे हैं वो है 2017 चुनाव के। यानी कि बीजेपी के पास उस वक्त Uttar Pradesh में थी 312 सीटें। और इसके साथ ही अगर मैं वापस एक बार फिर से आपको लेकर जाऊं इन स्टेट्स पर जो कि 2000, दे देखिए ये पांच पांच आपको स्टेट्स दिख रहे हैं जहां इस बार 2022 में चुनाव होना है, जिसमें Uttar Pradesh है, Punjab है, Uttarakhand है, Manipur है, Goa है। अब मैं आपको लेकर चलती हूँ Uttar Pradesh में। देखिए ये Uttar Pradesh का जादुई पिटारा यानी डेटा आपके सामने है, जिसमें बीजेपी के पास थे 312 सीटें, समाजवादी पार्टी के पास थी सैंतालीस, बीएसपी के पास 19 सीटें थी जो अभी तक चुनाव मैदान में ठीक से भी कैंपेन करने के लिए नहीं उतरी है। अन्य के पास 18 और कांग्रेस के पास लड़की हूं लड़ सकती हूं के साथ सात सीटें वो 2017 के चुनाव में जीते थे। इसके अलावा आइए अब हम बात करते हैं Punjab की। ये देखिए अब मैंने Punjab के डेटा का पिटारा आपके सामने खोल दिया है। यह है 2017 का Punjab का डेटा, 117 सीटें विधानसभा की, कांग्रेस के पास 77 सीटें, उसमें एक अमरिंदर सिंह, ये याद रखिएगा अमरिंदर सिंह थे तब चीफ मिनिस्टर, जो कि अब कांग्रेस पार्टी से अलग हो गए, लेकिन अब चन्नी कांग्रेस पार्टी की कमान संभाल रहे हैं। क्या ये फैक्ट भी वोटर पर असर करने जा रहा है? आम आदमी पार्टी जो इस बार के चुनाव में यानी कि 2017 के चुनाव में जबरदस्त बनकर उभरी थी और ये कहा जा रहा था कि अब वो एक आ, मजबूत इस वक्त सत्ताधारी पार्टी के तौर पर, विकल्प के तौर पर देखी जा रही है इस बार के चुनाव में। वहीं एसएडी जो कि इस बार अलग हो गई है, तो अब आप समझिए कि ये एक अलग फैक्टर होगा बीजेपी के लिए इस चुनाव में अपने आप को आजमाने का। और बीजेपी के पास थी तीन सीटें। चलिए इसी के साथ ही अगले स्टेट का रुख करते हैं। अगला स्टेट मैं आपको दिखाने जा रही हूँ। देखिए मुझे स्टेट्स दिखानी है तो मुझे अलग थोड़ा सा आना पड़ेगा। अब मैं Uttarakhand की बात कर लेती हूँ। ये देखिए Uttarakhand का जादुई डेटा आपके सामने आ चुका है। ये Uttarakhand राज्य, इसका पूरा मैप, और बीजेपी के पास सत्तर में से हैं सत्तावन सीटें, कांग्रेस के पास है ग्यारह सीटें। वहीं बात करूं मैं दूसरी पार्टियों की तो उनके पास है दो। और आम आदमी पार्टी जो सोच रही थी कि शायद वैसा करिश्मा Punjab की तरह यहाँ पर भी हो जाए, ऐसा हो नहीं पाया। और अगली जो आ रही है सीटें वो है Manipur की। Manipur के लिए आपको मैंने ये जादुई पिटारा खोला जिसमें 60 सीटें हैं, उसमें कांग्रेस के पास 28 हैं, बीजेपी के पास 21 है और अन्य के पास 11 सीटें हैं। और अब अगली आखिरी जो पांचवा विधानसभा चुनाव होने जा रहा है वो है Goa का। ये देखिए, Goa में 40 सीटें हैं और कांग्रेस के पास है 17, बीजेपी के पास है 13, अन्य के पास है 10, आम आदमी पार्टी के पास एक भी नहीं और टीएमसी के पास भी एक भी नहीं है। देखिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो मैं Uttar Pradesh के संबंध में आपको दिखाना चाहती हूँ, रीजन वाइज। एक बात कही जा रही है कि इस बार जो पश्चिमी Uttar Pradesh का जो डेटा है वो अपने आप में बहुत अहम होने जा रहा है, तो उसके लिए मैं आपको Uttar Pradesh के उन हिस्सों के बारे में डेटा दिखाने जा रही हूं जहां पर पश्चिमी Uttar Pradesh का दबदबा है। यानी कि 403 जो विधानसभा सीटें हैं उनमें से 66 सीटें ऐसी हैं जहां पर पश्चिमी Uttar Pradesh की जो सीटें असर करने वाली है, वो इलाका जहां पर किसान आंदोलन का व्यापक असर पड़ा था, तो वहां पर छियासठ सीटें आती हैं। लेकिन देखिए 2017 के चुनाव में बीजेपी के पास 50 सीटें थीं, एसपी के पास 12 सीटें थी, कांग्रेस के पास दो और बीएसपी के पास एक, अन्य के पास एक। लेकिन इस बार जो फैक्ट बदला हुआ नजर आ रहा है, जयंत चौधरी की पार्टी के साथ समाजवादी पार्टी एक साथ आ गई है। अब आप समझिए कि क्या पश्चिमी Uttar Pradesh, जहां पर जयंत चौधरी की पार्टी का अच्छा खासा दबदबा है, किसान नेता के तौर पर उनकी पहचान है, क्या यहाँ पर जो 50 सीटें हैं 2017 की, इस बार डेटा कुछ चेंज होगा, ये अहम होगा। इसी के साथ मैं नीरज का रुख करना चाह रही हूँ। बहुत सारे जादुई आंकड़े इस पिटारे में मौजूद हैं, वो मैं आप तक पहुंचाने वाली हूँ। लेकिन नीरज, अभी बताइए, दुगदुगी किन पार्टियों की बड़ी होगी इस वक्त तारीखों के ऐलान से पहले?
प्रीति, तमाम पार्टियों की गतिविधियां तो बढ़ जाएंगी। पहले से वो चुनावी रैलियां कर रहे थे, उनके बड़े नेता मौजूद थे चुनाव प्रचार के दौरान, उनकी पार्टी स्तर पे थे, लेकिन अब उम्मीदवारों की गतिविधियां बढ़ जाएंगी। जैसे क्योंकि जिन बहुत लोगों ने तो नाम का ऐलान किया, खासकर Punjab में कांग्रेस ने Goa में आठ सीटों पर ऐलान किया अब तक उम्मीदवारों का, लेकिन जहां भी नहीं हुआ है वहां पार्टी के स्तर पर गतिविधियां उम्मीदवारों के चयन के लिए बढ़ेंगी और उम्मीदवार फिर अपना चुनाव प्रचार तेज करेंगे। एक अहम बात बता दें आपको, चुनाव आयोग ने एक बड़ा फैसला ले लिया है इस घोषणा से पहले। आज जब थोड़ी देर बाद जब चुनाव का ऐलान होगा, मतदान और मतगणना की तारीख का ऐलान होगा, उससे पहले चुनाव आयोग ने एक बहुत बड़ा फैसला किया मतदाता उम्मीदवारों के हित में। 28 लाख से 40 लाख तक आप चुनाव में खर्च कर सकते हैं विधानसभा चुनाव में। Uttar Pradesh, Punjab और Uttarakhand में आप 28 लाख की जगह आप 40 लाख खर्च कर सकते हैं। Goa और Manipur में आप 20 लाख।